श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्रमा 3rd house में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बड़ूत्री करने वाला है जी हाँ इस समय में आप सबसे ज्यादा पायदा होने वाला है जो अपना व्यापार चोटी चोटी यात्राईं से करते है यानि उन्हें व्यापार करने के लिए चोटी चोटी यात्राई करनी पड़ती है इस समय में यात्राई होने के योग बन रहे है खास करके चोटी यात्राई आपको लापकारी सिद्ध होगी दोस्तो इस दि भाग्य का साथ भी आपको जरूर मिलेगा, जी हाँ भाग्य इस समय में आपके साथ रहेगा चंद्रमा इस दिन नवम भाव को देख रहे हैं, चंद्रमा की नवम भाव पर दुर्ष्टी होने से दिन आप के लिए भागेशाली रहने वाला है, लेकिन चंद्रमा पराक्रम छेत्र में गोचर कर रहे हैं। उस वज़े से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी कापी करनी पड़ सकती है। व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाब होने वाला है। कोई धार्मिक कार्य संपन्न होने की संभावना है, अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश जाने का सोच रहे हैं, तो ये समय आपके लिए शुब रहेगा, विदेश जाने की प्लानिंग इस समय में आप कर पाओगे, इस समय में अगर आपके छोटे भाई बहन हैं, तो उनके साथ आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे, जी हाँ, उनके साथ कोई अनबन थी, तो वो तो पूरी तरे से समाप्त हो जाएगी, और आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे, एक दुसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा, भाई बहन एक दुसरे को सपोर्ट कर बाते हुए नजर आएगे एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा, अगर कोई पुरानी अन्बन थी तो वो समाप्त हो जाएगी, अगर स्टूडन्स की बात करते है, विद्यारतियों की बात करते है, तो इस समय में स्टूडन्स को इस दिन खास ध्यान रखना होगा, इस सम स्टूडन्स के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा स्टूडन्स को इस समय में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं करना चाहिए जिस तरह से सारी चीजे चल रही है उसी तरह से चले तो ज्यादा अच्छा रहेगा अगर पर्सनल लाइप की बात करते हैं लव लाइप क के लिए भी बेहतरीन है गूमने फिरने के लिए लाइप को एंजोई करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करें इस समय में नए रिष्टे बन सकते हैं और पहले से बने हुए रिष्टे और मजबुत बनेंगे जो लोग अविवाहित है उन्हें भी अच्छे रिष्टे आने की इस समय में समभावना रहेगी समय का अच्छा उपयोग जरूर करें इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंडर राशी पर आधारित है लेकिन कभ भी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगो भागय का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भागय उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बह इसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेक देते है, कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के entry के main door के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते है दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप लख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंती बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक शेडाहट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम क चीजे कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में आति है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्य ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद